हेलो हाय नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains के IIT-JEE और NEET चैनल पे। जी आज हम बात करेंगे हमारी फोर्थ डीपीपी जो कि बेस्ड है electric dipole पे। देखो भाई, डाइपोल को दो पार्ट्स में हमने कवर किया एंड, uh, पहले पार्ट में हमने dipole moment के बारे में पढ़ा, electric field due to dipole के बारे में पढ़ा। अभी सेकंड पार्ट में हमने बोल-, देखा था कि जब डाइपोल को हम किसी यूनिफॉर्म electric field में रख दे तो उस पर कैसे टॉर्क लग रहा है, उसकी पोटेंशियल एनर्जी, फिर उसको रोटेट करने में जो वर्क डन वगैरह था, ये सारी चीजें हमने पढ़ी थी, राइट। और उन्हीं सारी चीजों पे बेस्ड अब सवाल आ चुके हैं और नो डाउट ये डीपीपी आपको पहले ही मिल गई है, आप लोगों ने सॉल्व की होगी ऐसा मैं सोचता हूं, और किसी सवाल में कोई समस्या आई होगी तभी आप मेरे पास यहाँ पे आए हैं। तो नहीं कर रहे हो सॉल्व तो गलती है बेटा, किया करो क्वेश्चंस को सॉल्व, जरूरी है, ठीक है। मेरा नाम आशीष कपिलेश, मैं पिछले छह सालों से जेईई एस्पिरेंट्स को पढ़ा रहा हूँ। मोर देन 50,000 स्टूडेंट्स को मैं पढ़ा चुका हूँ और ये जो मेरा एक्सपीरियंस है आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपके लिए बेनिफिशियल है। वो इस हिसाब से कि जो भी बातें मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, जो भी टॉपिक्स मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, उनके नोट्स आप खुद से बनाइए। इसके अलावा डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम, जिनको कि प्यार से हम डीपीपी कहते हैं, वो सॉल्व जरूर कीजिए, क्योंकि अगर वो नहीं कर रहे हो तो गलती है बेटा, मक्कारी मत करो, ठीक है। किसी क्वेश्चन में कोई डाउट है तो वीडियो सॉल्यूशन जैसा भी मैं बनाने जा रहा हूं, ऐसे हर डीपीपी के लिए मैं वीडियो सॉल्यूशंस बनाता हूं। अभी डीपीपीज और वीडियो सॉल्यूशंस कहां मिलेंगे, तो उसके लिए आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट www.magnetbrains.com पे जाइए, वहां पे आपको ये सारी वीडियोस मिल जाएगी। इसके अलावा मैं आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस कराऊंगा, ये मेरा वादा है आप लोगों से। तो चैप्टर वाइज जो भी प्रैक्टिस क्वेश्चंस होंगे वो मैं आपको कराऊंगा, मैक्सिमम क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगा, लेकिन इसके अलावा और भी क्वेश्चंस अगर रहते हैं तो आप खुद से सॉल्व जरूर कीजिएगा। इसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगा, मैक्सिमम क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगा, लेकिन इसके अलावा भी कोई क्वेश्चंस रह जाते हैं तो वो आप खुद से जरूर सॉल्व कीजिए, ये इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है। बाकी आपके डाउट सेशंस और ये टेस्ट पेपर्स वगैरह सब टाइम टू टाइम होते रहेंगे, तो इनके लिए बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है कि सर ये कैसे होगा, कैसे क्या क्या करेंगे। जो भी चीज आपको रिक्वायर्ड होगी वो समय समय पे हम आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे। बस आपको भरोसा करना है हम पे, भरोसा करना है अपने आप पे कि आप कर सकते हो। और ये पैटर्न के हिसाब से प्रिपरेशन करो, अगर इस हिसाब से प्रिपरेशन करते हो तो आपका सिलेक्शन 100% है, इस बात की मैं गारंटी लेता हूं बच्चे। तो बस इसको छोड़ना नहीं है, DPP time to time solve करते जाइए, प्रैक्टिस क्वेश्चंस करते जाइए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करते जाइए, रुकना नहीं है बिल्कुल भी, है ना। चलिए भाई, तो अभी पेन और पेपर है तुम्हारे पास? नहीं है तो जल्दी से लेके आओ, क्योंकि क्वेश्चन आएगा। वीडियो को पॉज करना, खुद से ट्राई करना, देखना क्वेश्चन सॉल्व कर पाते हो कि नहीं कर पाते हो। ले आए क्या? चलिए भाई, पहला सवाल बोलता है एक डाइपोल है जिसका dipole moment P है, is kept at the center of a ring having the radius r and charge capital Q. The dipole moment has the direction along the axis of the ring. The resultant force on the ring due to the dipole is given by, बेटा यहाँ पे रिंग पे जो फोर्स होगा डाइपोल की वजह से वो क्या होगा वो आपको बताना है। सो, बड़ा सिंपल सा सिनेरियो है, बोला गया है कि एक रिंग है हमारे पास। हाँ मैं बिल्कुल तुम्हें मौका दूंगा ट्राई करने का, तुम भी सोचना। सो, अभी फिलहाल मैं एक रिंग बना देता हूं। So this is a ring, यहाँ पे रिंग के सेंटर से अलोंग इधर कुछ आप आए, ठीक है, और सिमिलरली ऐसे ही आप पीछे की तरफ भी आए इधर, और यहाँ पे रखें एक डाइपोल। तो यहाँ पे एक तो चार्ज क्यू हो जाएगा मेरे बच्चे, एक चार्ज यहाँ पे हो जाएगा। सो अगर यहाँ पे प्लस का क्यू, या फिर मैं बोलूं कि अगर यहाँ पे हमने माइनस का क्यू चार्ज रखा है तो यहाँ पे हमने प्लस का क्यू रखा हुआ है। ये सेंटर है रिंग की, ठीक है। रिंग के ऊपर जो चार्ज है, रिंग का रेडियस पहली बात तो कितना है, रिंग का जो रेडियस है वो कैपिटल आर है, और charge on the ring is capital Q, ठीक है। dipole moment इसका पी है बेटा, तो डाइपोल का जो dipole moment है वो है P। Just wait a second, हाँ, इस डाइपोल का जो dipole moment है वो है पी। अब आपको पता है dipole moment की डायरेक्शन क्या होती है, नेगेटिव चार्ज से लेके पॉजिटिव चार्ज की तरफ। सो dipole moment है पी। अब इसकी वजह से what will be the net force, resultant force on the ring. ये डाइपोल की वजह से रिंग के ऊपर रिजल्टेंट फोर्स क्या होगा ये आपको बताना है बेटा, बता पाओगे? रेडियस ऊपर बना दूं क्या? हम्म, सो क्या कहते हो तुम लोग? देख लो, dipole moment का डायरेक्शन अलोंग द एक्सिस है, तो what will be the net force? Sir अगर इसके ऊपर टोटल चार्ज प्लस का क्यू है तो ये जो प्लस का क्यू वाला चार्ज है वो तो इसको कोई इधर की तरफ फोर्स लगाएगा, ये माइनस का क्यू इधर बुलाएगा। तो क्यों ना एक काम करें, डाइपोल की वजह से electric field निकालना हम लोगों को आता है, ठीक है, डाइपोल की वजह से electric field निकालना हम लोगों को आता है। तो यहां से अगर मैं बोलूं that force on the ring, force on the ring is equals to charge on the ring and dipole की वजह से electric field. Force on the ring is equals to the charge on the ring multiply by the electric field due to the dipole. बेटा डाइपोल की वजह से आप इक्वेटोरियल पोजीशंस पे देखें, क्योंकि रिंग अगर हम बात कर रहे हैं रिंग की, तो बेटा डाइपोल जो है उसके एक्सिस पे, तो this is the ring. Suppose करो ये रिंग है पूरी, ये पूरी रिंग है यहाँ पे, है ना, सोचो जरा, ऐसे एक रिंग है और ये डाइपोल है बेटा, तो ये डाइपोल के चारों तरफ रिंग जा रही है, तो डाइपोल से हर एक पॉइंट रिंग का इक्वेटोरियल पोजीशन पे होगा कि नहीं होगा? सोचो ना, ये रिंग है हमारे पास, ये डाइपोल है, तो बेटा डाइपोल से रिंग का कोई सा भी पॉइंट ले लो, क्या वो इक्वेटोरियल पोजीशन पे ही होगा? ये डाइपोल बाहर की तरफ आ रहा है, ये लो ऐसे है डाइपोल बाहर की तरफ आता हुआ, तो इस डाइपोल से रिंग का कोई भी पॉइंट ले लो वो इक्वेटोरियल पोजीशन पे ही आएगा। डाइपोल से, ये डाइपोल है बेटा बाहर की तरफ जो आ रहा है ये डाइपोल है, डाइपोल से ये रिंग का कोई भी पॉइंट ले लो वो हमेशा उसके इक्वेटोरियल पोजीशन पे होगा।
सो, कोई सा भी पॉइंट आप देख लीजिए पूरे रिंग के ऊपर, वो हमेशा डाइपोल से इक्वेटोरियल पोजीशन पे ही है। और अगर वो इक्वेटोरियल पोजीशन पे है तो यहाँ पे डाइपोल की वजह से इक्वेटोरियल पोजीशन पे electric field आप यहाँ पुट करेंगे तो आपको मिलेगा force on the ring due to the dipole. So F is given by capital Q into K P by R cube. So it can be written as K P Q divided by R cube. This is the final answer. So force on the ring due to the dipole is given by K P capital Q divided by R cube. बेटा यही हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा इस पे। ये बोल रहे हैं बेटा only if the charge is uniformly distributed on the ring. Sir क्या फर्क पड़ता है, चार्ज अगर यहां भी रखोगे तो भी मतलब बात वही है, कहीं पे भी रखो चार्ज, कहीं पे भी रखो, सारे पॉइंट्स इसके लिए डाइपोल के लिए इक्वेटोरियल वाले पॉइंट्स है। तो ऐसा नहीं कि चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है या कुछ ऐसा है, पूरा चार्ज एक जगह लाके रख दो तब भी आप पाओगे कि वो इक्वेटोरियल पोजीशन पे है, तब भी यही फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। तो यहां पे जो फोर्स है वो K P Q by R cube होगा, इससे फर्क नहीं पड़ता है फिर बाकी चीजों से। So force on the ring is given by charge of the ring into electric field. यहां पे electric field dipole की वजह से ये वाली बनेगी, यहां पे भी electric field dipole की वजह से इधर बनेगी, यहां पे भी electric field dipole की वजह से यहां पे है, यहां पे भी electric field इधर है, इधर भी electric field यहां पे, यहां पे और यहां पे। हर जगह हर पॉइंट यहां पे जो डाइपोल से इक्वेटोरियल पॉइंट पे ही रहेगा। हर पॉइंट जो है डाइपोल से वो इक्वेटोरियल पॉइंट पे रहेगा बेटा। हर पॉइंट रिंग के ऊपर जो है वो डाइपोल से इक्वेटोरियल पॉइंट पे है। तो किसी भी पॉइंट पे देख लो बेटा, electric field पीछे की तरफ, क्योंकि dipole moment के अपोजिट डायरेक्शन में electric field होता है, dipole moment से अपोजिट डायरेक्शन में ही electric field होता है। तो किसी भी पॉइंट पे बात कर लो, आंसर तो सेम रहेगा। किसी भी पॉइंट पे बात कर लो, आंसर सेम रहता है मेरे बच्चे। ये समझ रहे हो ना बात को? तो हमारा पहला सवाल क्लियर रहेगा पक्का, सच में? तो लिख लो, हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। हो गया। चलिए बच्चे आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल बोलता है two coaxial dipole moments P1 and P2 are separated by a distance r. The magnitude of electric force on P1 due to P2. बेटा ये मैंने आपको डायरेक्टली बताया था ना, क्या आंसर आता है इसका। ये चीज मैंने आपको डायरेक्टली बताई थी कि अगर यहाँ पे कोएक्सियल dipole moment से P1 P2 तो इनके बीच में जो इलेक्ट्रिक फोर्स होता है इट इज गिवन बाय, जहां तक मुझे याद आ रहा है it is equals to three K P one P two by R का पावर फोर। आई थिंक ये वाला ऑप्शन दिख रहा था और ये मैंने आपको लेक्चर में भी बताया था।
तो इसको सॉल्व करने की बार बार जरूरत तो नहीं है ना। F इक्वल्स टू, अरे यार वैसा वाला फॉर्मूला लगाओगे ना, F equals to P one into D E two by D R, फिर उसका electric field का आप क्या करोगे, डिफ्रेंसिएशन करोगे, फिर सॉल्व करोगे। हाँ, तो मैग्नीट्यूड निकालना है ना। तो यहां से आप इसको सॉल्व कर सकते हो, पता है ना F इक्वल्स टू, यार ये वाला तरीका पता है ना, D E by D R, फिर हमने वो electric field निकाला था K P by R cube करके, इक्वेटोरियल पॉइंट पे आ रहा था क्योंकि, फिर उसका हमने इंटीग्रेशन डिफ्रेंसिएशन किया था, वही आंसर था। इक्वेटोरियल पे electric field K P by R cube, अब सेकंड की वजह से था तो पी टू लिख दिया था। इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो यह बनेगा माइनस का three K P two by R का पावर फोर, मॉड लगाया है पॉजिटिव वैल्यू चाहिए तो three K P one P two by R का पावर फोर। क्या यार तुम लोग भी। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल बोला गया है एक electric dipole है, it is placed in the uniform electric field E having the magnitude of 40 newton per coulomb. The graph below shows the magnitude of the torque. बेटा ये टॉर्क वर्सेस एंगल का ग्राफ है बेटा, ठीक है। It is the graph for the torque versus angle, पता है ना आपको ये सारी बातें। चलिए भाई, है ना, dipole versus the torque on the dipole versus the angle theta between the electric field and the dipole moment P. The magnitude of the dipole moment P is equal to, बेटा यहाँ पे मैग्नेट dipole moment का जो मैग्नीट्यूड है वो कितना होगा ये आपको बताना पड़ेगा। Dipole moment का मैग्नीट्यूड कैसे बताएं सर? Dipole moment का मैग्नीट्यूड कैसे बताएं? देखो मेरे बच्चे, यहां पे आपको टॉर्क की वैल्यूज दे रखी है, तो क्या इससे कुछ बात बनेगी? Electric field कितना है? 40 न्यूटन पर कूलम। टॉर्क का फॉर्मूला होता है पी ई साइन थीटा, यहां पे पी dipole moment होता है। मैक्सिमम टॉर्क की बात करूं तो मैक्सिमम टॉर्क तब मिलता है जब थीटा 90 डिग्री होता है, यानी कि साइन 90 डिग्री 1 हो जाएगा उस केस में, तो यहां पे ये चीज 1 होनी चाहिए। तो मैक्सिमम टॉर्क का जो फॉर्मूला बनता है मेरे बच्चे, it is given by P into E. Maximum torque का जो फॉर्मूला बनेगा given by P into E होता है सर। P बोले तो dipole moment, E बोले तो electric field, और मैक्सिमम टॉर्क कितना है sir? This is the point when we have the maximum torque. ये वो पॉइंट है जहां पे मुझे मैक्सिमम टॉर्क मिलेगा, और वो I think बन रहा है 50 इंटू टेन की पावर माइनस का 2। From the graph, from graph it is very much clear to me कि जहां पे जो मैक्सिमम टॉर्क है It is equals to 50 into ten की पावर माइनस का 28 न्यूटन मीटर है। ग्राफ को देखा तो पता चला कि मैक्सिमम टॉर्क कितना है, 50 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी एट है। सो लो भाई लिखो फिर मैक्सिमम टॉर्क की जगह P into E, so P into E is equals to 50 into ten की पावर माइनस का 28। So P into 40, electric field 40 है ना, क्वेश्चन में दे रखा है उन्होंने, electric field 40 है, क्वेश्चन में दे रखा था, will be equals to 50 into 10 की पावर माइनस का 28। सो P का वैल्यू बनेगा 50 बाय 40, P का वैल्यू बनेगा 50 डिवाइड बाय 40 इंटू 10 की पावर माइनस का 28। बेटा यहाँ पे यूनिट चेंज हो जाएगी, कूलम मीटर लगा देना अब यूनिट, क्योंकि dipole moment की यूनिट कूलम मीटर होती है। So P can be written as five by four, I think ये बनेगा 1.25 है ना, देख लेना एक बार तुम लोग, माइनस का 28 कूलम मीटर। 5 बाई 4 को सॉल्व करना है तो फोर वन ज़ा फोर, वन बनेगा, डॉट लगेगा, फिर फोर टू ज़ा एट, तो 1.25 10 की पावर माइनस का टू एट, 1.25 10 की पावर माइनस का two eight coulomb metre. This is the final answer. हलवा सवाल था? हाँ सर बिल्कुल। सो 1.25 इंटू 10 की power minus twenty eight coulomb metre, this is the final answer. You, I hope you are getting my point मेरे बच्चे। ऐसा कोई रॉकेट साइंस नहीं है यहाँ पे कि घबरा जाओ इससे, है ना। छाप लो इसको जल्दी से। बस ये चीज इंपॉर्टेंट थी, अगर आपको ये पता चल गया तो फिर तो काम खत्म है इस पे। चलिए बेटा नोट किया सभी ने, ये भी लिख लो, हो गया। चलिए मेरे बच्चे आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं क्या बोला गया है कि electric dipole है जिसे situated in an electric field of uniform intensity E, whose dipole moment is P and the moment of inertia is I. If the dipole is displaced, then the angular frequency of its oscillation. वैसे तो फॉर्मूला तुम्हें पता ही है, बट तुम ये भी तो जानते हो कि torque can be written as P into E, I alpha equals to P into E. तो यहां से I equals to P into E upon I. तो मेरे बच्चे angular frequency, angular frequency can be written as, कैसे लिखोगे इसको? हम्म, पी ई साइन थीटा होता था ना यहाँ पे, और अगर थीटा स्मॉल है, if theta is very small, अगर थीटा बहुत ही छोटा हो जाए तो साइन थीटा को थीटा लिख सकते हैं, जानते हो ना ये बात? ओहो समझ गए सर, समझ गए। Alpha equals to P E upon I into theta, alpha equals to P E upon I into theta. जरा देखो तो कुछ भावनाएं समझ आ रही होगी। अल्फा को लिखते थे D two theta by D T square, theta यहाँ पे एंगुलर डिस्प्लेसमेंट होता है बेटा, Angular displacement, alpha angular acceleration, यार रोटेशन की बातें हैं, पता होनी चाहिए। जरा गौर फरमा के देखो तो अगर मैं अल्फा की जगह d two theta divide by d t square equals to P E upon I into theta करूं, वैसे तो यहाँ पे रिस्टोरिंग फोर्स के हिसाब से कहानी को डिफाइन किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे जो टॉर्क होता है बेसिकली ये रीस्टोरिंग टॉर्क होता है बेटा, है ना। तो रीस्टोरिंग जब होता है तो माइनस का साइन लगाते साथ में। फिर मैंने आपको बताया था ना लेक्चर में कि यहाँ पे ये जो बातें हो रही है इट्स ऑल अबाउट की रीस्टोरिंग टॉर्क, क्योंकि देखो आपने इसको डिस्प्लेस किया, अब इसको रिस्टोर कर रहा है, तो रिस्टोर कर रहा है इसलिए माइनस का साइन। जैसे कि स्प्रिंग के अंदर स्प्रिंग फोर्स होता है वो माइनस के साथ लगाया जाता है, माइनस का साइन हमें यह बताता है कि वो रिस्टोर कर रहा है। कोई भी फोर्स जो रिस्टोर करता है यानी अपने ओरिजिनल शेप और साइज में लाने की कोशिश करता है वो माइनस के साथ आता है। तो यहां पे भी ये माइनस का पीई थीटा हो जाएगा। बेटा आई थिंक ये तो कंडीशन फॉर एसएचएम होती है। Is this the condition for SHM? हाँ सर, तो एसएचएम की कंडीशन है, तो इसको एसएचएम की इक्वेशन के साथ कंपेयर करा, जानते हो ना ऐसी बातें, तो, तो एसएचएम के साथ कंपेयर किया तो equation can be written as d two theta divide by d t square equals to minus का ओमेगा स्क्वायर थीटा। ये होती है बेटा equation of SHM, equation of SHM. और हमारी इक्वेशन जो आ रही थी वो कैसी थी? हमारी इक्वेशन है d two theta divide by d t square equals to minus का P E upon I into theta. So on comparing, on comparing हमें क्या मिला सर? जब हमने कंपेयर किया तो हमने पाया कि omega square P E upon I है। So omega will be under root of P E divided by I हो जाएगा। ओमेगा कितना हो जाएगा? Under root of P E upon I, under root of P E upon I. ये ओमेगा क्या होता है? It is called the angular frequency. यही है हमारी एंगुलर फ्रीक्वेंसी। मैंने लेक्चर में भी बताया था, वैसे अगर तुम्हें याद होता तो डायरेक्टली टिक लगा सकते थे इस पे। So under root of P E upon I, under root of P E upon I, it is in option number first. तो यही हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। यहाँ पे टॉर्क जो है वो रीस्टोरिंग टॉर्क है, क्योंकि आपने जैसे इसको डिस्प्लेस करा वो फिर से electric field उसको रिस्टोर करने की कोशिश करती है। पता है नहीं सारी बातें, कोई नई बातें नहीं बता रहा हूं मैं तुम लोगों को, है ना। ये वो सब चीजें हैं जो तुम पहले पढ़ चुके हो लेक्चर में, तो ऐसे घूर के मत देखो इसको, ऐसे मत देखो कि पहली बार देख रहे हो, फैमिलियर है तुम्हारे साथ ये चीजें पहले भी। छाप लो इसको जल्दी से। किया नोट सभी ने? इधर आओ, ये सारी बातें लिखो।
कंप्लीटेड, बहुत शानदार। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल बोला गया है टू चार्जेस ऑफ प्लस का 25 इंटू टेन की पावर माइनस का 9 कूलम एंड माइनस का 25 इंटू टेन की पावर माइनस का 9 coulomb are placed 6 metre apart. अब देखो दो चार्जेस हैं जो कि 6 मीटर अपार्ट रखे गए हैं। Find the electric field intensity. आपको electric field इंटेंसिटी का रेशियो बताना है एट द पॉइंट 4 मीटर। 4 मीटर पे आपको electric field बताना है फ्रॉम द सेंटर। ये 4 मीटर वाली जो डिस्टेंस है फ्रॉम द सेंटर है। पहला ऑन द एक्सियल लाइन, दूसरा ऑन द इक्वेटोरियल लाइन। तो पहला केस होगा बेटा एक्सियल लाइन के लिए। तो मैं कहानी बनाता हूं, यहाँ पे चार्ज है, यहाँ पे दूसरा चार्ज है, ठीक है। दोनों चार्जेस के बीच का सेपरेशन है बेटा 6 मीटर्स का। दोनों चार्जेस के बीच का सेपरेशन है बेटा 6 मीटर्स का, ठीक है। और यहाँ सेंटर से 4 मीटर पे हमने एक पॉइंट निकाला यहाँ पे, तो ये माइनस का क्यू चार्ज हो जाएगा, तो ये प्लस का क्यू चार्ज हो जाएगा, और इनकी वजह से electric field बनेगी एक्सियल पे E1, ठीक है। तो इसका आपको क्या मिलेगा, एक्सियल पॉइंट पे electric field मिलेगा गिवन बाय E1, axial point पे electric field मिलेगा गिवन बाय E1। फिर सेकंड सिनेरियो बनता है। सेकंड सिनेरियो में ये माइनस का क्यू चार्ज, ये प्लस का क्यू चार्ज, दोनों के बीच का सेपरेशन 6 मीटर्स का, तो सेंटर से, सेंटर से यहां पे 4 मीटर पे मुझे electric field निकलेगा जो बनेगा इक्वेटोरियल पे, which is given by E2, which is given by E2। तो मुझे बताओ what is the ratio of E1 and E2, E1 और E2 का रेशियो क्या होगा ये बताना है। बेटा एक चीज बड़ा गौर फरमा के देख लेना इस बार कि यहां पे ये पार्ट है 3 मीटर्स का, ये पार्ट है 3 मीटर का। भावनाओं में बह के आंसर मत देना, देख लो क्या ये 3 मीटर और 4 मीटर आसपास है क्या? हाँ सर बिल्कुल ये आसपास ही है। तो अब जो तुम दिमाग पहले लगाते थे ना वो वाला दिमाग मत लगा लेना यहाँ पे, है ना। तो जो दिमाग तुम पहले लगाते थे वैसा वाला दिमाग मत लगाना कि एक्सियल के लिए sir R is very very greater than L, है ना। तो यहाँ पे R is not very very greater than L, R is not very very greater than L, ये नहीं है इस बार। इस बार आर कितना है, 4 मीटर का, और एल कितना है, 3 मीटर्स का। तो आर और एल में कोई डिफरेंस नहीं है इस बार ज्यादा। तो इस बार आपको वो जो छोटा वाला फॉर्मूला था ना two K P by R cube, वो नहीं लगेगा यहाँ पे। हाँ, तो अगर तुम सोच रहे हो कि ई वन को लगा दोगे two K P by R cube, बेटा नहीं लगेगा, बिल्कुल नहीं लगेगा, because R is not greater than L. इस बार आर कितना है, 4 मीटर, एल कितना है, 3 मीटर, ऐसे थोड़ी हो जाएगा। <laughs> ठीक है, एल कितना है, 3 मीटर का है, और आर कितना है, 4 मीटर का है। तो सोच समझ के लगाना पड़ेगा। अभी ये वाले फॉर्मूले नहीं लगने वाले यहाँ पे। यहाँ पे भी तुम सोच रहे हो है ना, electric field डिफाइन करते थे sir KP by R cube करके, ना भाई ना, बिल्कुल भी नहीं लगेगा ये।
तो फिर क्या करें सर ऐसे केस में? अब ऐसे केस में वो पुराने फॉर्मूले याद करो। पुराने फॉर्मूले जब तुमने याद करे होंगे तो तुम्हें पता चला होगा एक्सियल के लिए फॉर्मूला जो हम लिखते थे that will be two K P R L divided by R square minus L square का होल क्यूब। थ्री बाई टू। ऐसा ही था आई थिंक, जहाँ तक मुझे याद है वो ऐसे ही था कुछ। हम्म, नहीं था ऐसा, क्यूब था ना सिर्फ कि स्क्वायर था? क्यूब था कि स्क्वायर था? स्क्वायर था सर, यहाँ पे स्क्वायर थ्री बाई टू इसमें नहीं था, ये स्क्वायर था। तो यहाँ पे कंडीशन लगाते थे if R is very very greater than L, है ना। एक मिनट, यहाँ पे भी ये चीज करो, K P Q P R, so it will be two K P R. अब चाहें तो इसको क्यू के टर्म्स में लिख सकते हैं ना, तो पी को क्या लिखोगे मेरे बच्चे? पी को लिखते हैं क्यू इंटू टू एल। तो ई एक्सियल को अगर और अच्छे तरीके से लिखना है, can be also written as two K into Q into two L into R divide by R square minus L square का होल स्क्वायर। सो एक्सियल पॉइंट पे अगर हम बात करें तो it comes out be four K Q L R divide by R square minus L square का होल स्क्वायर, ठीक है। सो ये बनेगा। अब, अब चलो भाई एक्सियल वाली चीज निकाल लेते हैं, यही हमारा ई वन भी हो जाएगा। तो let's solve it here. E one का वैल्यू निकाल लेते हैं हम लोग। सो ई वन का वैल्यू जो बनेगा कितना, फोर इंटू के की जगह नाइन इंटू टेन। एक काम करते हैं, के दोनों में आएगा, के कांस्टेंट रहने देते हैं, के दोनों में आएगा, कट जाएगा, इंटू आर चार्ज कितना बेटा ट्वेंटी फाइव इंटू टेन की पावर माइनस का नाइन। या तो एक काम करें लिख ही देते हैं, चलो लिख लो लिख लो, कट जाएगा सब चीजें। फोर इंटू के का वैल्यू नाइन इंटू टेन की पावर नाइन इंटू चार्ज twenty five into ten का पावर माइनस का नाइन इंटू आर कितना थ्री और एल कितना, एल कितना थ्री और आर कितना four divided by R square minus L square, R मतलब सिक्सटीन माइनस नाइन का होल स्क्वायर। यहाँ पे ये चीजें कैंसिल आउट होने वाली है, इनको कैंसिल आउट किया, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड होता है, तो ई वन का वैल्यू बनेगा कितना, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा hundred into nine into twelve divided by sixteen minus nine कितना होता है मेरे बच्चे, नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, सेवन इंटू सेवन, सेवन का square, so it comes to be twelve nine eight one zero eight zero zero divide by forty nine. सही है, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड एंड बाकी सब ठीक है, बहुत बढ़िया।
ये E1 मिला है न्यूटन पर कूलम में लगा सकते हो चाहो तो। अब इक्वेटोरियल पॉइंट पे चलते हैं बेटा। ये एक्सियल पे याद है ना आपको ये फॉर्मूला, P की जगह Q into two L put कर दिया तो ये फॉर्मूला बना, यही E1 था, हमने वैल्यू पुट कर दी। अब हम आगे बढ़ते हैं और इक्वेटोरियल के लिए बात करते हैं। तो इक्वेटोरियल के लिए अगर आपको याद हो तो that will be two E cos theta बना था, ये याद आया कुछ? टू ई कॉस थीटा बना था, टू इंटू के क्यू बाय कितना था वो बेटा, K Q by R square था, तो उसका स्क्वायर करा था जब हम लोगों ने, तो that will be your given by L square plus R square, तो L square plus R square dot cos theta कितना बना था बेटा, बेस अपॉन हाइपोटेनस है ना, कॉस थीटा कितना था, बेस अपॉन हाइपोटेनस, तो वो बेस था L divide by under root of L square plus R square. So यहां पे जो फॉर्मूला बना था two K Q L divide by R square plus L square का पावर थ्री बाई टू था। ये था हमारा इक्वेटोरियल वाला, यही था ना, two K Q L upon R square plus L square का पावर थ्री बाई टू। अब आपको क्या करना है, के का वैल्यू पुट करना है, क्यू का वैल्यू पुट करना है, एल का वैल्यू पुट करना है, आर का वैल्यू पुट करना है, एल का वैल्यू पुट करना है, सॉल्व करना है। यही हमारा ई टू के बराबर भी है, यही हमारा ई टू के बराबर है। सो बेसिकली ई टू का जो वैल्यू बनेगा टू इंटू बेटा क्यू की जगह, के की जगह नाइन इंटू टेन की पावर नाइन, क्यू की जगह ट्वेंटी फाइव इंटू टेन की पावर माइनस का नाइन इंटू एल कितना था यहाँ पे थ्री डिवाइडेड बाय आर कितना था फोर, सिक्सटीन प्लस नाइन का पावर थ्री बाई टू। ये फाइव ट्वेंटी फाइव बनेगा, ट्वेंटी फाइव का पावर थ्री बाई टू, यानी कि फाइव का क्यूब लिख सकते हैं इसको हम लोग, बिल्कुल लिख सकते हैं। जो चीज़ें कैंसिल आउट होती है वो तो कर दीजिए, जैसे टेन की पावर नाइन से टेन की power minus nine cancel out हो जाएगा। फिर यहाँ पे देखो बेटा तो कितना बनेगा, नाइन टू एटीन, चलो भाई देख लेते हैं। ई टू को लिखेंगे fifty into nine into three divide by five into five into five. बेटा ट्वेंटी फाइव का रूट फाइव का क्यूब फाइव क्यूब, इसको सॉल्व करा, फाइव टेन ज़ा fifty, so two seventy divided by twenty five. So यहां पे लिख दिया मैंने ई टू जो बनता है टू सेवेंटी डिवाइड बाय twenty five बनता है। चलिए भाई, अब आपके पास ई वन भी है, आपके पास ई टू भी है, find the ratio of E one and E two. देखो भाई क्या रेशियो आ रहा है ई वन और ई टू का।
चलो भाई, अब रेशियो निकाल ही लिया होगा तुम लोगों ने, आंसर भी आ ही गया होगा, तो मैं भी फटाफट से लिख देता हूँ E one by E two, यही चाहिए था हम लोगों को। यहाँ पे रेशियो आ रहा था one zero eight double zero divided by forty nine और यहाँ पे हो रहा था two seventy divided by twenty five. सीधी सी बात है, एक जीरो से जीरो मर जाएगा, ट्वेंटी सेवन से ये फोर टाइम्स जाएगा और यहाँ पे एक जीरो आ जाएगा, ठीक है। चलिए बेटा, अब ये 25 को ऊपर भेज देते हैं। So the ratio of E one by E two comes out B. बेटा कितना बनेगा ये, तो 40 into twenty five divided by 49. I think your answer comes out be 1000 divided by 49. ये है हमारा फाइनल आंसर। तो जो भी ऑप्शन आपको दिख रहा है जिसमें 1000 डिवाइड बाय 49 बोला जा रहा है, वही आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। एंड आई थिंक यहाँ पे, अ, ए ऑप्शन बिल्कुल सही था इसका, है ना। तो मेक श्योर कि यहाँ पे आर बहुत बड़ा नहीं है एल से, तो ये वाले फॉर्मूले बिल्कुल भी वैलिड नहीं है अब यहाँ पे। अब आपको वही पुराने वाले फॉर्मूले जिसमें आपने कंडीशन लगाई थी वो वाले फॉर्मूले याद होने चाहिए। तो मैं आपको यही कह रहा था, लेक्चर में भी यही कहा था कि आपको इस चीज का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है कि आर एल के लगभग बराबर है या बहुत बड़ा है। अगर आर एल से बहुत बड़ा है तो ये फॉर्मूले लगाओ, लेकिन अगर आर एल से लगभग लगभग बराबर है तो फिर ये काम नहीं करेगा, है ना। तो नोट कर लीजिए इसको, फिर हम आगे बढ़ते हैं। किया नोट सभी ने? यहां पे आइए, लिखो भाई, ये सारी बातें लिख लो। एक्सियल पोजीशन पे जो था उसको मैंने ई वन नाम दिया था, वो हमने सॉल्व कर लिया। फिर हम आगे बढ़े, इक्वेटोरियल पोजीशन के लिए जो था वो हमने उसको ई टू नाम दिया था, वो भी देख लिया। और उसके बाद ई वन और ई टू का रेशियो निकाला, that comes out be one thousand by forty nine. सही है। चलिए बच्चे आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देख लेते हैं। अगला सवाल हमसे बोलता है एक electric dipole है, इसमें दो अपोजिट चार्जेस है, हर एक का मैग्नीट्यूड है टेन की पावर माइनस का six coulomb. They are separated by a distance of 2 centimeter. The dipole is placed in an external field of 10 into 10 to power 5 Newton per coulomb. The maximum torque, अभी आपको मैक्सिमम टॉर्क बताना है कितना लगेगा। ये तो कोई बड़ी बात नहीं है, हम बहुत इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं इसको। तो अगर तुम्हें एक ट्राई मारना है तो मार लो, देख लो क्या आंसर आता है इसका। हम्म, मेरे हिसाब से अगर मैं बात करूं मैक्सिमम टॉर्क की, so the maximum torque is given by P into E. क्या इसके अलावा और कुछ फॉर्मूला बनता है क्या बेटा? टॉर्क मैक्सिमम कब होगा? जब थीटा 90 डिग्री होता है और साइन 91 हो जाता है उसके बेस में। तो maximum torque is given by P into E. P is equals to Q into two L. Sir यहाँ पे डाइपोल्स के बीच का सेपरेशन, चार्जेस के बीच का सेपरेशन है 2 सेंटीमीटर, तो ये वाला पार्ट पूरा 2 सेंटीमीटर हो जाएगा। टू एल नहीं लिखना है तो डी लिख लो, जो तुम्हें पसंद आए वो फॉर्मूला लिखो, कोई दिक्कत नहीं बेटा, है ना। तो यहाँ पे माइनस का चार्ज हो जाएगा, यहाँ पे प्लस का चार्ज हो जाएगा, दोनों के बीच का सेपरेशन 2 सेंटीमीटर है, यहाँ पे चार्ज क्यू है, यहाँ पे भी क्यू है। क्वेश्चन के हिसाब से क्यू का वैल्यू है 10 का पावर माइनस का 6 coulomb. So dipole moment is given by Q into D, so 2 into और 10 की पावर माइनस का 6, ये सेंटीमीटर्स में है, इसको मीटर में कन्वर्ट कर लेना मेरे बच्चे। सो 2 अपॉन हंड्रेड इंटू 10 की पावर माइनस का 6 is the dipole moment.
ये dipole moment आया मेरे पास, है ना। electric field आपको क्वेश्चन में दे ही रखी है, तो बस पुट कीजिए यहाँ पे, and the maximum torque comes out be 0.02 into 10 की पावर माइनस का 6, और electric field देखो कितनी है, 10 इंटू 10 की पावर 5। बेटा ये क्या 10 की पावर 6 बन जाएगा? बिल्कुल सर, ये 10 की पावर 6 बनेगा। अब एक जगह 10 की पावर माइनस का 6, एक जगह 10 की पावर प्लस का 6, मार दो। So maximum torque comes out to be nothing but sir 2 into 10 की पावर माइनस का 2, 10 से मल्टीप्लाई किया, 10 से डिवाइड किया, it can be written as 20 into 10 की पावर माइनस का 3 newton metre. So I think third option match कर रहे हैं इसमें। So third is the right answer for this question. बस इतनी ही बात थी इस क्वेश्चन में बेटा, इसमें बस इतनी सी ही बात थी। क्लियर है कि सबको? छाप लो इसको जल्दी से, ठीक है। चलिए बच्चे, बहुत ही शानदार, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल देखते हैं। बोला गया एक व्हील है जिसमें मास m है, जिसके ऊपर चार्ज बेटा ये प्लस का क्यू चार्ज यहाँ पे है, माइनस का क्यू चार्ज यहाँ पे है, ठीक है। डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट्स आपको दिख रहे हैं ना बेटा, these are the diametrically opposite points. तो एक व्हील है, व्हील के एक जगह पे प्लस का चार्ज है, एक जगह पे माइनस का चार्ज है, and these are diametrically opposite points. It remains in equilibrium on a rough incline plane. बेटा एक रफ इंक्लाइन प्लेन है, उस पे ये इक्विलिब्रियम में है और यहाँ पे यूनिफॉर्म electric field E लगाया गया। तो what is the value of E, ये आपको निकालना है यहाँ पे। What is the value of E, ये आपको निकालना है बेटा। यहाँ पे ई का वैल्यू हमें फाइंड आउट करना है। ये इक्विलिब्रियम है यहाँ पे, है ना। ये जो व्हील है ये रुका हुआ है, रेस्ट पे है बिल्कुल वहां पे। तो पहली चीज तो क्या क्या फोर्सेस लगेंगे वो देख लें बेटा। इस पे फोर्स लगेगा Q into E, इस पे फोर्स लगेगा Q into E ऊपर की तरफ, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज है, electric field ऊपर की तरफ है ना, तो उसके हिसाब से फोर्सेस बना दिए। इस पे फोर्स लगेगा नीचे की तरफ mg। हाँ सर बहुत बढ़िया, ये भी समझ के बात को। अपार्ट फ्रॉम दिस इधर की तरफ एक फोर्स लगेगा गिवन बाय mg का साइन थीटा। हाँ सर ये भी समझ गए हम लोग। इधर की तरफ एक फोर्स लगेगा गिवन बाय फ्रिक्शनल फोर्स, ये भी समझ गए हम लोग। अब क्योंकि सिस्टम इक्विलिब्रियम में है मेरे बच्चे, तो सिस्टम अगर इक्विलिब्रियम में होगा तो क्या जितना फोर्स ऊपर लग रहा है उतना फोर्स नीचे लगाए हम लोग? बोलो तो, क्या जितना फोर्स ऊपर लगेगा उतना फोर्स नीचे लगेगा? तो मैं बोलूं यहाँ पे कि सर ऊपर जो फोर्स लग रहा है नीचे जो फोर्स लग रहा है वो बैलेंस कर दें यहाँ पे। अपार्ट फ्रॉम दिस एफ यहाँ पे एम जी साइन थीटा के बराबर भी हो जाएगा, नहीं होगा? देखो तो जरा, क्या एफ यहाँ पे एम जी साइन थीटा के बराबर हो जाएगा? हो तो जाएगा सर, बिल्कुल होगा, है ना। तो एक काम करते हैं ना, किसी भी एक चार्ज के ऊपर फोर्स देख लेते हैं कितना लग रहा है, किसी एक सिंगल चार्ज के ऊपर फोर्स निकाल लेते हैं कितना लग रहा है। ऊपर लग रहा है क्यू ई, नीचे की तरफ लग रहा है एम जी।
अच्छा ठीक है सर, इक्विलिब्रियम में है, इक्विलिब्रियम में मतलब कि यहाँ पे नेट फोर्स जीरो होगा। तो पहली चीज तो मैं बोल देता हूं कि F बराबर m g sin theta है सर, यहाँ पे F बराबर m g sin theta है यहाँ पे, ठीक है। नेट टॉर्क निकालें अबाउट द सेंटर, तो नेट टॉर्क क्या होगा बेटा, F इंटू आर, क्योंकि m g sin theta की सेंटर के अबाउट अगर नेट टॉर्क की बात करें तो net torque is given by m g F into R. या फिर एक काम करें क्या, क्योंकि देखो इक्विलिब्रियम में है तो मेरे हिसाब से नेट टॉर्क तो जीरो हो ही रहा है, तो किसी एक पॉइंट के अबाउट नेट टॉर्क निकाल लेते हैं ना। जैसे कि कौन सा पॉइंट ले, कौन सा पॉइंट ले, तुम्हारे हिसाब से क्या लगता है? सेंटर के अबाउट निकालोगे तो एम जी साइन थीटा की वजह से टॉर्क जीरो हो जाएगा, बचे हुए फोर्सेस जो है वो टॉर्क लगा देंगे फिर इस पे। बचे हुए फोर्सेस में जैसे कि, अ, इसका क्यू ई का कोई कंपोनेंट ले ले हम लोग, है ना, ऐसा भी तो हो सकता है कि क्यू ई का कंपोनेंट ले ले, पर एक काम करते हैं ना, उस पॉइंट के अबाउट हम टॉर्क निकालते हैं जिस पॉइंट पे ज्यादा फोर्सेस लग रहे हैं। जैसे कि मैंने कहा कि सर ये वाला पॉइंट देखो, ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट, यहाँ पे एक फोर्स ये क्यू ई लग रहा है, एक ये फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है, इसको मैंने नाम दिया पॉइंट ए। सो मैं बोलता हूँ net torque about point A zero कर दीजिए, net torque about point A should be zero, क्योंकि भैया यहाँ पे इक्विलिब्रियम की बातें बोल रहे हैं और आप तो समझते हो ना बेटा कि इक्विलिब्रियम में तो नेट टॉर्क भी जीरो होता है, तो किसी भी एक पॉइंट के अबाउट आपने नेट टॉर्क को क्या कर दिया, जीरो कर दिया। अब जरा गौर फरमाना, यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि आपको समझना पड़ेगा कि क्या-क्या फोर्सेस और लग रहे हैं। एक तो एम जी साइन थीटा जो कि आर डिस्टेंस पे, इसकी वजह से एक क्यू ई के कंपोनेंट करके देखो यार, क्यू ई के कंपोनेंट बन जाएंगे। एक कंपोनेंट अगर गौर फरमा के देखो तो इधर की तरफ आएगा और एक कंपोनेंट इधर की तरफ भी आएगा। ये क्यू ई की वजह से नेट टॉर्क जीरो हो गया, इस फ्रिक्शनल फोर्स की वजह से नेट टॉर्क जीरो हो गया, क्योंकि उसी पॉइंट पे लग रहा है जहां जिसके अबाउट आप टॉर्क निकाल रहे हो। तो जिस पॉइंट के अबाउट आप टॉर्क निकाल रहे हो उसी पॉइंट पे जो फोर्सेस लगते हैं उनका नेट टॉर्क तो जीरो हो जाता है, तो इनको तो छोड़ दो। इसके अलावा एक एम जी साइन थीटा है जिसका टॉर्क लगेगा, और उसके अलावा बेटा एक ये क्यू ई का कंपोनेंट कितना बनेगा, रुको, थीटा ये भी थीटा, सो ये हो जाएगा क्यू ई कॉस थीटा, यहां पे बनेगा क्यू ई साइन थीटा। जरा गौर फरमाओ बेटा, कॉस थीटा की वजह से भी कोई टॉर्क नहीं लगने वाला, क्योंकि ये जो फोर्स है उसी लाइन पे लग रहा है जो कि इस पॉइंट से पास हो रहा है। तो यहां पे टॉर्क लगेगा क्यू ई साइन थीटा की वजह से और एक एम जी साइन थीटा की वजह से। तो यहां पे पॉइंट ए के अबाउट नेट टॉर्क जीरो कर दिया है ना, पॉइंट ए के अबाउट नेट टॉर्क हमने क्या किया, जीरो कर दिया।
और ये नेट टॉर्क किस किस की वजह से लगेगा, तो वो भी हमने बताया सर, ये नेट टॉर्क लगेगा एक तो क्यू ई साइन थीटा की वजह से और एक एम जी साइन थीटा की वजह से। क्यू ई कॉस थीटा उसी लाइन पे है जो इस पॉइंट से पास हो रहा है, तो उसकी वजह से नेट टॉर्क जीरो हो जाएगा। क्यू ई वाला फोर्स उसी पॉइंट पे लग रहा है जिसके अबाउट नेट टॉर्क फाइंड कर रहे हैं, तो इसकी वजह से भी टॉर्क जीरो हो जाएगा। फ्रिक्शनल फोर्स उसी पॉइंट पे लग रहा है जिसके अबाउट नेट टॉर्क फाइंड किया जा रहा है, तो इसकी वजह से भी नेट टॉर्क जीरो ही आएगा। तो यहाँ पे नेट टॉर्क जो हमने देखा एक एम जी साइन थीटा की वजह से आएगा और एक क्यू ई साइन थीटा की वजह से आएगा। क्या बेटा M G sine theta R distance पे और Q E sine theta two R distance पे है क्या? सोचो ना जरा। तो एक के लिए लिखा मैंने M G sine theta into R. बेटा एम जी साइन थीटा की वजह से आई थिंक क्लॉकवाइज टॉर्क आएगा, अगर चाहो तो क्लॉकवाइज को नेगेटिव ले लो, एंटी क्लॉकवाइज को पॉजिटिव ले लो। तो मैंने बोला कि सर इसकी वजह से क्लॉकवाइज आ रहा है, माइनस का लगा दिया मैंने टॉर्क, क्योंकि देखो तुम भी जानते हो एम जी साइन थीटा की वजह से टॉर्क ऐसे आएगा, क्यू ई साइन थीटा की वजह से टॉर्क ऐसे आएगा। तो एम जी साइन थीटा की वजह से क्लॉकवाइज है, मैंने नेगेटिव ले लिया, और क्यू ई साइन थीटा की वजह से एंटी क्लॉकवाइज जो मैं की पॉजिटिव ले रहा हूं। तो Q E sine theta into, बेटा यहां पे पॉइंट से कितने डिस्टेंस पे, टू आर, ये अगर आर है तो टोटल डिस्टेंस टू आर, सो यहां पे two R and net torque should be zero. So यहां से M G sine theta into R will be equals to two Q E sine theta into R. जो चीजें कट सकती है उनको काट दीजिए, साइन थीटा से साइन थीटा, आर से आर। तो यहां पे बनेगा M G will be equals to two Q E, M G is equals to two Q E, so E का वैल्यू बनेगा M G upon two Q, M G upon two Q, जो कि बी ऑप्शन में मिलता है हमें, जो कि कहां मिलेगा, बी ऑप्शन मिलेगा। हमने ए पॉइंट के अबाउट नेट टॉर्क को जीरो किया क्योंकि भाई कहानी इक्विलिब्रियम की चल रही है, तो किसी भी पॉइंट के अबाउट नेट टॉर्क जीरो ही होगा बेटा। तो जब मैंने पॉइंट ए के अबाउट नेट टॉर्क निकाला तो पहली बात तो पॉइंट ए पे जो जो फोर्सेस लग रहे हैं उनकी वजह से कोई टॉर्क नहीं आएगा, फ्रिक्शन की वजह से कोई टॉर्क नहीं, क्यू ई की वजह से कोई टॉर्क नहीं। इसके अलावा देखो बेटा क्यू ई कॉस थीटा उस लाइन पे है जो कि इस पॉइंट से पास हो रहा है, तो उसकी वजह से भी कोई टॉर्क नहीं आएगा। सो टॉर्क किसकी वजह से आएगा, Q E sine theta, M G sine theta. Sir आपने ये वाला क्यू ई क्यों लिया, नीचे वाले की वजह से तो टॉर्क जीरो हो रहा है क्योंकि, तो यहाँ पे एक तो एम जी साइन थीटा की वजह से टॉर्क आएगा और एक क्यू ई साइन थीटा की वजह से टॉर्क आएगा। तो हमने देखा दोनों को किया सॉल्व, एक की वजह से क्लॉकवाइज टॉर्क, एक की वजह से एंटी क्लॉकवाइज टॉर्क, तो भाई उसके हिसाब से हमने सॉल्व कर दिया। क्लॉकवाइज वाले को नेगेटिव ले लिया, एंटी क्लॉकवाइज वाले को पॉजिटिव ले लिया, सॉल्व करा, ई का value M G upon two Q आ रहा है। समझते हो बात को मेरे बच्चे, नोट कर लो इसको।
किया नोट सभी ने? कर लिया है सभी ने नोट? बढ़े आगे। अगला सवाल, An electric dipole is placed along the x-axis at the origin O. A point P is at a distance of 20 centimeter from this origin such that OP makes an angle of pi by 3 with the x-axis. If the electric field at P makes an angle theta with the x-axis, the value of theta would be. बड़ा प्यारा सवाल है। बोला गया है कि डाइपोल को रखा गया है ऐसा कि यहां पे होगा नेगेटिव चार्ज और यहां पे होगा पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। तो एक तरफ है पॉजिटिव चार्ज, एक तरफ है नेगेटिव चार्ज। ये पॉइंट ओरिजिन है। ओरिजिन से एक पॉइंट P जहां पे हमें क्या फाइंड करना है मेरे बच्चे, ये देखो, ये माइनस वाला चार्ज, ये प्लस वाला चार्ज। तो माइनस से प्लस की तरफ तो dipole moment बनता ही है, ये तो पता है आप लोगों को। O से कोई पॉइंट P है जहां पे electric field फाइंड करना है। अब P पॉइंट पे electric field अगर हम फाइंड करें तो मेरे बच्चे मुझे बताओ ये कितना, अ, 20 सेंटीमीटर, चलो छोड़ो जो भी है। And it is making an angle of pi by 3 with the x axis, तो ये पाई बाय 3 का एंगल तो बना रहा है। बेटा dipole moment आपको पता है नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ होता है। This is your point P, और इस पॉइंट P पे electric field दो आएंगी, एक तो एक्सियल वाली और एक आती है मेरे बच्चे इक्वेटोरियल वाली। एक आती है एक्सियल वाली और एक आती है इक्वेटोरियल वाली। जो नेट electric field बनेगा वो कुछ इस प्रकार से बनेगा, यहां पे कहीं पे, मुझे नहीं पता, it's not perpendicularly, it's not actually perpendicular. So यहां पे कुछ थोड़ा सा टिल्ट बना देता हूं इसको ताकि आपको आइडिया ले। This will be your net electric field. बेटा ये एक्स एक्सिस, ये पाई बाय 3, तो ये वाला एंगल कुछ होगा अल्फा। जो नेट electric field बना रहा है विद द एक्सियल वो कुछ अल्फा हो जाएगा। और उन्होंने बोला है कि जो नेट electric field है, the electric field at P makes an angle theta with the x axis. So बेटा वो थीटा क्या हो जाएगा? From the question, from the question it is said that theta is the angle made by net electric field with X axis. Net electric field X axis के साथ जो एंगल बना रहा है वो हमारा थीटा होता है। और डायग्राम से देखा तो पता चला theta will be alpha plus pi by three, theta will be alpha plus pi by three. अब देखो भाई alpha plus pi by three ऐसा ऑप्शन तो एक ही दिख रहा है मुझे, वो ही हो सकता है, लेकिन फिर भी मैं कंफर्म करूंगा अल्फा को। अल्फा निकालना है बेटा तो from the figure you can see perpendicular वाला इक्वेटोरियल, पैरेलल वाला बेस वाला जो है वो एक्सियल है। So tan alpha can be written as E equatorial upon E axial. Tan alpha is given by E equatorial divided by E axial. बेटा इक्वेटोरियल वाले के लिए जो लिखोगे it can be written as P का कॉस कंपोनेंट, P का कॉस इधर साइन इधर ना, K P sin pi by three divided by R cube dot equatorial वाला हो गया बेटा K P sin pi by three divide by R cube. Axial वाले का फॉर्मूला जो बनता था two K P cos pi by three divided by R cube. अब जो चीजें यहां से कट सकती हैं उनको काट दीजिए, जैसे कि आर क्यूब से आर क्यूब, के पी से के पी, और यहां पे sine pi by three upon cos pi by three, I think it will be tan pi by three. So बेटा टेन अल्फा जो बनेगा one by two dot tan pi by three. बेटा टेन पाई बाय थ्री कितना होता है, सिक्सटी डिग्री, तो ये हो जाएगा root three by two. So tan alpha बनता है बेटा root three by two, tan alpha बनता है रूट थ्री बाई टू। तो अगर tan alpha under root of three by two है तो अल्फा बनेगा tan inverse under root of three by two. तो नेट electric field कितना एंगल बना रही है, theta. Theta is given by alpha plus pi by three, alpha का value tan inverse root three by two, तो pi by three plus tan inverse root three by two. Is it the final answer? क्या किया मैंने, बड़ा सिंपल सा फंडा है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है इसमें। बोला गया भाई क्वेश्चन से ये बात कहा जा रहा है कि जो नेट electric field है ई, वो हॉरिजॉन्टल यानी एक्स एक्सिस के साथ थीटा एंगल बनाता है, क्वेश्चन में बोला ऐसा। डायग्राम बनाया मैंने, बोला भैया ये पाई बाय थ्री, ये भी pi by three. Net electric field axial वाले के साथ मान लो अल्फा एंगल बना रहा है, सो थीटा हो जाएगा अल्फा प्लस पाई बाय थ्री, तो alpha plus pi by three theta हो गया। बेटा ये एक जनरल सिनेरियो है, जनरल सिनेरियो है तो आपको पता है इसमें एक्सियल और इक्वेटोरियल वाले को कैसे सॉल्व करना पड़ता है, है ना, जानते हो ना। ये देखो P का एक कंपोनेंट तो यहां पे आएगा ऐसे, given by P sin pi by three, और एक कंपोनेंट आएगा ऐसे इधर की तरफ given by P cos pi by three. तो एक्सियल वाले के लिए तो कॉस पाई बाय थ्री लगा दिया, इक्वेटोरियल वाले के लिए P sine pi by three लगा दिया। देखो इक्वेटोरियल के लिए और एक्सियल के लिए हमने सॉल्व किया अकॉर्डिंगली। तो इससे हमें क्या मिलेगा बेटा, इक्वेटोरियल और एक्सियल मिल गया। अब यहाँ पे देखो तो कहानी बड़ी सिंपल सी है कि एक तरफ है इक्वेटोरियल, एक तरफ है एक्सियल और एक तरफ है ई। बेटा ये अल्फा है, ये इक्वेटोरियल वाला, ये एक्सियल वाला। तो तुम तो समझदार हो, समझते हो ना कि tan alpha perpendicular upon base होता है, तो E equatorial upon E axial वो tan अल्फा के बराबर हो जाएगा। इक्वेटोरियल का फॉर्मूला लगाया, एक्सियल का फॉर्मूला लगाया, सॉल्व करके tan alpha root three by two मिल रहा है। Tan alpha root three by two, तो alpha tan inverse root three by two, तो थीटा बनेगा tan inverse root three by two plus का पाई बाय थ्री। तो देखो क्या यही ऑप्शन मैच कर रहा है क्या यहाँ पे? सही बात है कि नहीं है बेटा? सही बात है ना? ये दिखने में लगता है बहुत ज्यादा टफ है, पता नहीं क्या ही करवाने की कोशिश कर रहा है, बट असल में जब तुम इसको सॉल्व कर रहे हो तो पता चलता है कि यार ये तो बिल्कुल हलवा है। You getting my point मेरे बच्चे? सभी लोग समझते हो ना? छाप लो इसको जल्दी से। किया नोट सभी ने? पक्का? बहुत बढ़िया। चलिए बच्चे, सो आगे बढ़ते हैं, समाप्त करते हैं हमारे इस सेशन को। उम्मीद करता हूं जो सवाल मैंने आपको सॉल्व कराए वो आपको बहुत अच्छे से समझ आए होंगे। फिर भी अगर कोई पार्ट में कोई डाउट है, वीडियो दोबारा देखना चाहते हो, तो उसके लिए आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट www.magnetbrains.com पे आइए। IIT-JEE में आपको जाना है बेटा, तो यहाँ पे आपको मेरे लेक्चर्स मिल जाएंगे। तो आपको जस्ट इतना करना है, वॉच now पे क्लिक करना, तो एक और पेज यहाँ पे खुल जाएगा, जिसमें यहाँ नीचे की तरफ जहां पे वॉच ऑल वीडियोस लिखा है, यहाँ पे आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको सारे लेक्चर्स, डीपीपीज और उनकी जो वीडियो सॉल्यूशंस है, डीपीपीज के जो वीडियो सॉल्यूशंस है, वो सब कुछ, सब कुछ मेरे बच्चे आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो लेक्चर, डीपीपी और वीडियो सॉल्यूशन हर एक चीज यहाँ पे अवेलेबल है। तो आप आइए, आपके जो भी रेस्पेक्टिव डाउट्स है उसका लेक्चर देख लीजिए, डीपीपी में डाउट है तो डीपीपी का वीडियो सॉल्यूशन देख लीजिए और अपने डाउट्स को क्लियर कीजिए। तो रादर देन कि आप वीडियो को इधर उधर ढूंढ रहे हो, बेटर है वेबसाइट पे आ जाओ। और अगर वेबसाइट पे आ रहे हो तो ऐसा नहीं कि बेटा यहाँ पे कोई कोर्स आपको खरीदना पड़ेगा या कोई सब्सक्रिप्शन का अमाउंट देना पड़ेगा, ये एब्सोल्युटली फ्री है आप लोगों के लिए। तो जितने बार आपको लेक्चर्स देखने आप उतने बार देखिए, कोई रोक टोक नहीं होगी यहाँ से। Got it? चलिए बच्चे, इसके अलावा अगर आप लोग चैनल पे नए हैं सो मेक श्योर आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। वो जो लाल बटन दिख रहा है उसको दबा दो, उसके बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दो, सो that कोई नोटिफिकेशन मिस ना हो। ठीक है। बाकी हाँ, अपने दोस्तों तक सेशन जरूर पहुंचा देना, उनको बोल देना कि भैया जब जेई की प्रिपरेशन करनी है up to the advance level तो Magnet Brains आके ज्वाइन कर लो, क्योंकि यहीं पे प्रॉपर प्रिपरेशन हो रही है फॉर द जेई। ठीक है, तो उनको भी फायदा मिलेगा जैसा तुम लोगों को मिल रहा है। तो भाई बता देना जाके अपने दोस्तों को, ठीक है। और सेशन अगर पसंद आया तो लाइक जरूर कर देना। बस इतनी ही बातें इस छोटे से सेशन की। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए। All the very best.